Hello friends, I am Surya and you are watching we are nurse YouTube channel. तो आज का video के बारे में बात करने से पहले मैं आप लोगों को ये बता देना चाहता हूँ कि जो डाउट क्लियर का video आने वाला था वो video इसलिए नहीं आ पाया क्योंकि मैं उसको शूट भी किया था, उसका जो इंटरनल साउंड है वही रिकॉर्ड नहीं हुआ, पता नहीं क्या डिस्टर्ब हो गया मेरे को पता नहीं है। तो उसका जो इंटरनल जो साउंड होता है, मेरा जो बात कर रहा हूँ उसका जो साउंड है उसमें आया ही नहीं, रिकॉर्ड ही नहीं हुआ, तो इसलिए मैं वो video पोस्ट नहीं कर पाया। तो ये जो डाउट क्लियर्स का जो टोटल जो पार्ट था ये पार्ट मैं ऐड कर दूंगा, जो नेक्स्ट वीक में जो आएगा डाउट क्लियर का पार्ट उसके साथ मैं ऐड कर दूंगा, तो आप लोगों को वहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसके बारे में ज़्यादा सोचने का कोई बात नहीं है। और मेरा video इसलिए नहीं आ पाया और एक जो रीज़न है क्योंकि मैं जब भी बनाने जाता हूँ तो यहाँ पे मैं तो सनलाइट पे बनाता हूँ, आप लोगों को पता है, तो यहाँ पे लाइट कभी जब, जब भी बनाते बैठता हूँ तो वहाँ पे लाइट अवेलेबल ही नहीं होता, पूरा अंधेरा छा जाता है, तो इसीलिए दिक्कत होता है। तो बाय the way आज का जो video का टॉपिक है कि Punjab में nursing fees बढ़ा दिया गया है, यानी कि अगर आप नया सेशन के लिए अप्लाई कर रहे हो वहाँ पे भर्ती के लिए, चाहे वो एएनएम हो, बीएससी हो, एमएससी हो, अगर आप वहाँ पे पढ़ाई करने के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आप लोगों को ये video देखना बहुत ही ज़रूरी है। तो इस video को लास्ट तक ज़रूर देखिए। चलिए शुरू करते हैं आज की video. हाँ तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोगों को पता है कि अभी कोरोना की वजह से बहुत सारे स्टेट्स में क्या बोलते हैं वहाँ पे नर्सेस का कमी दिख रहा है, और वहाँ पे क्या हो रहा है अभी जो इंडिया का जो इकोनॉमिक जो सिचुएशन है वो भी बहुत लो हो चुका है। तो इसीलिए, इसीलिए Punjab सरकार ने, यानी कि Punjab जो nursing department है, उन्होंने ये डिसाइड किया है कि Punjab का हर एक nursing institute, चाहे वो गवर्नमेंट हो या फिर non गवर्नमेंट हो, यानी कि प्राइवेट हो, तो वहाँ पे जो फीस का जो स्ट्रक्चर है उसमें चेंज करने की जो एक फैसला है वो लिया है, यानी कि डिसीजन जो ये चेंज करने का डिसीजन लिया है एक तरीके से सही है, बट एक तरीके से गलत बोलूँगा, क्योंकि जो स्टूडेंट्स बहुत ही लो फैमिली से आते हैं, यानी कि उन लोगों का मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं या फिर लो क्लास फैमिली के आते हैं, तो उन लोगों के लिए ये जो फीस है पे करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो बेसिकली आज का जो video है यहाँ पे सारी की सारी मैं फीस बताऊंगा और आप लोगों को क्या ख्याल है इसके बारे में आप इसको ज़रूर बताना comment में। तो सबसे पहले हम लोग आते हैं एएनएम nurse. तो इस डिपार्टमेंट में जो गवर्नमेंट का जो फीस है वहाँ पे पाँच हज़ार था, तो उसको बढ़ा के उन लोगों ने कर दिया है सात हज़ार के लिए वहाँ पे बोला गया है। और जो प्राइवेट institution है, यानी कि जहाँ पे non गवर्नमेंट institution है, वहाँ पे चौदह हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपये से उसको बढ़ा के अठारह हज़ार रुपये कर दिया गया है। तो यानी कि यहाँ पे non गवर्नमेंट में एक चार हज़ार रुपये की एक बढ़त दिख रहा है, और जो गवर्नमेंट है वहाँ पे दो हज़ार रुपये की यहाँ पे जो क्या बोलते हैं यहाँ पे फीस बढ़ाया दिया गया है। और अब हम बात करते हैं बीएससी, चाहे वो पोस्ट बेसिक बीएससी हो या फिर नॉर्मल बेसिक बीएससी हो, गवर्नमेंट में आपका कुछ भी फीस बढ़ाया नहीं गया है। चालीस हज़ार था, चालीस हज़ार ही वहाँ पे रखा गया है। बट non government यानी कि प्राइवेट institution में अगर आप अप्लाई करने जाते हो तो वहाँ पे आपका जो फीस था अभी तक चालीस हज़ार रुपये, उसको बढ़ा के फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ कर दिया गया है। बेसिकली ये जो सारे के सारे जो फीस बढ़ाया गया है वो इस साल से अप्लाई होगा, यानी कि जो स्टूडेंट्स आएंगे 2020 में एडमिशन लेंगे, उन जिसका बैच 2021 होगा उस बैच से अप्लाई किया जाएगा। ये जो सारे के सारे न्यू फीस है, न्यू जो फीस का स्ट्रक्चर है, उन लोगों के लिए ही अप्लाई होगा। तो जो स्टूडेंट्स पहले से पढ़ते हुए आ रहे हैं, यानी कि चाहे वो बी एस सी में सेकेंड ईयर हो, एम एस सी में सेकेंड ईयर हो, या फिर ए एन एम nursing पहले से, पहले से करते हुए आ रहे हो, तो आप लोगों के लिए ये जो नया फीस है अप्लाई नहीं होने वाला है। तो उन लोगों के लिए एक बहुत अच्छी खबर है। तो अभी हम लोग आते हैं एम एस सी nursing. तो एम एस सी nursing जो गवर्नमेंट में था वो एक लाख रुपए के आसपास था, तो एक लाख रुपए ही वहाँ पे रखा गया है, उसमें कुछ भी बदलाव नहीं किया गया है। यानी कि अगर आप non गवर्नमेंट में, यानी कि अगर आप प्राइवेट हॉस्पिटल में जाते हो तो वहाँ पे आपको 1.75 लाख के आसपास आपको पे करना पड़ेगा। तो ये जो यहाँ पे डिफरेंस दिख रहा है, ए एन एम nursing में non गवर्नमेंट में चार हज़ार रुपये का और बी एस सी nursing में non गवर्नमेंट में दस हज़ार रुपये और बी एम एस सी nursing में करीब करीब सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़। ये जो टोटल जो यहाँ पे डिफरेंस दिख रहा है, ये सारे के सारे चार्ट में आप लोगों को यहाँ पे ऑन the screen आप लोगों को दिखने को मिल जाएगा। बाय the way जो यहाँ पे जो बढ़ाया गया है ये अच्छा है एक स्टेट के लिए, उसका इकोनॉमिक जो हेल्थ है उसको इंक्रीज़ करने के लिए ये बहुत अच्छी बात है। बट ये भी सोचना चाहिए कि जो स्टूडेंट्स लो कैटेगरी से आते हैं, यानी कि लो क्लास फैमिली या फिर मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं, तो उन लोगों का क्या होगा। हर एक स्टूडेंट के लिए ये जो दस हज़ार रुपये का जो फीस बढ़ाया गया है वो पे करना बहुत ही मुश्किल होता है, क्योंकि चालीस हज़ार रुपये और फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ में बहुत फ़र्क है, बहुत फ़र्क। दस हज़ार रुपये का फ़र्क मतलब बहुत फ़र्क है। यानी कि अगर आप लोग बात करें कि यहाँ पे एम एस सी nursing का, तो एम एस सी nursing में उतना दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि अगर आप एम एस सी nursing करने जाते हो तो पहले से आपके पास कोई ना कोई जॉब पहले से होता है। जो स्टूडेंट्स चाहते हैं कि एम एस सी nursing, उन लोग पहले से ही कुछ ना कुछ जॉब का जुगाड़ करके रखे हैं, क्योंकि वो लोग अपने पैसे से एम एस सी nursing कंप्लीट कर सकते हैं। बट ए एन एम या फिर बी एस सी के बात करें, कोर्सेस है, दोनों ही कोर्सेस एक इंटरमीडिएट के बाद ही हम लोग करने जाते हैं, तो वहाँ पे घर वालों के ऊपर हम लोग को डिपेंडेंट होना पड़ता है। तो घर वाले जैसा हम लोग को रिस्पॉन्स दिखाएगा कि हाँ मैं अब तुमको इतना पे कर सकता हूँ इस महीने, इस महीने इतना पे कर सकता हूँ, उसके ऊपर हम लोग को डिपेंडेंट होना पड़ता है। तो मेरे हिसाब से ये जो फीस बढ़ाया गया है, मेरे हिसाब से उन स्टूडेंट के लिए कुछ ना कुछ क्या बोलते हो रिलीज़ देना चाहिए, रिलीज़ पॉइंट कुछ ना कुछ होना चाहिए। जो स्टूडेंट बहुत ही लो क्लास या फिर मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं, जिन लोगों को इतना पे करने का मौका नहीं मिलता या यानी कि सामर्थ्य नहीं होता, तो उन लोगों के लिए मेरे हिसाब से कुछ ना कुछ सोचना ज़रूरी है। हाँ, ये एक कंपलसरी है कि फीस तो बढ़ता है, हर एक साल में बढ़ता है, बट इतना ज़्यादा बढ़ना एक मुसीबत खड़ा हो सकता है तो हम जैसे स्टूडेंट के लिए। तो मैं आप लोगों से यही दरखास्त करूँगा कि अगर आप लोग एक नया एडमिशन लेने जा रहे हो तो आपका जो क्या ख्याल है, आपका घर वालों का क्या ख्याल है, प्लीज़ आप मेरे को COMMENT सेक्शन में ज़रूर बताना, क्योंकि आप लोगों का इस विषय में आप लोगों का जो एक क्या बोलते हैं COMMENT है, आप लोगों का जो थिंकिंग है, मेरे को जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप पहले से यहाँ पे पढ़ते हुए आ रहे हो, अगर आप Punjab का कोई भी बिलोंगिंग institution में आप पढ़ाई करते हो तो आप प्लीज़ बताओ आपका क्या ख्याल है, आपका institution में क्या चल रहा है। अगर आप कोई भी institution में पढ़ रहे हो, आपका एग्ज़ाम हो रहा है, तो प्लीज़ ये भी मेरे को COMMENT सेक्शन में ज़रूर बताना, क्योंकि आप जितना मेरे को आप मेरा नॉलेज दोगे, आप लोगों को वहाँ पर institution का खबर दोगे, न्यूज़ दोगे, उतना ही मैं आप लोगों से SHARE कर पाऊँगा बाकी के लोगों से। तो मेरे हिसाब से बस ये सभी बोलना था और कुछ नहीं था इस video में। तो अगर आप लोगों को video पसंद आए तो LIKE COMMENT SHARE ज़रूर करना। मेरे को तो ये पक्का पता है कि आप लोग SUBSCRIBE कर ही दोगे, मेरे को बोलने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप लोग बहुत अच्छे हो। तो बाय the way इस video में इतना ही। अगर आप लोगों को video पसंद आया तो LIKE COMMENT SHARE SUBSCRIBE ज़रूर करो और मिलते हैं नेक्स्ट video में। तब तक के लिए thank you, bye bye.